आदाब दोस्तों, मैं हूं Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए हैं वो मुद्दा है बाबरी मस्जिद विवाद पर फैसला सुनाने वाले रिटायर्ड जज की कोरोना से मौत हो गई है। दरअसल अयोध्या की राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद का विवाद काफ़ी पुराना है। उन्नीस सौ बयानवे में बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया था, जिसके बाद मामला हाई कोर्ट में पहुंच गया था। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में सुनवाई थी, जब 30 सितंबर 2010 को पहली बार फैसला सुनाया गया था। जो विवादित ज़मीन थी 2.77 एकड़ ज़मीन, उस ज़मीन को तीन बराबर हिस्सों में बांटने का फैसला सुनाया गया था। यानी कि एक हिस्सा बाबरी मस्जिद की जो एक्शन कमेटी थी, यानी कि सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को देने की बात की गई थी, एक हिस्सा जो था वो रामलला को देने की बात की गई थी और एक हिस्सा निर्मोही अखाड़े को देने की बात की गई थी, जिसके बाद इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में मामला पहुंचा था और फिर 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुनाया वो हम सबके सामने है। लेकिन 30 सितंबर 2010 को इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच का जो फैसला सुनाया था, उसी बेंच का हिस्सा थे जस्टिस धर्मवीर शर्मा। धर्मवीर शर्मा इस फैसले के बाद रिटायर हो गए थे और आजकल उत्तर प्रदेश के नोएडा में रह रहे थे। चौहत्तर वर्ष के थे। पिछले दिनों कोरोना संक्रमित हुए थे, उसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन कोरोना के संक्रमण से उनकी मौत हो गई है। 2010 के उस फैसले को आज भी लोग याद करते हैं कि कम से कम ज़मीन को तीन हिस्सों में बांटने की तो बात उस फैसले में की गई थी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने तो और भी ज़्यादा लोगों को निराश किया था, हालांकि लोगों ने उसको माना और उस फैसले पर अमल किया है। बहरहाल जस्टिस धर्मवीर शर्मा की आत्मा को ऊपर वाला शांति दे। उन्होंने जो फैसला सुनाया था 2010 में, वो फैसला किसी हद तक आज के सुप्रीम कोर्ट के फैसले से ज़्यादा बेहतर माना जाता था। बहरहाल अयोध्या के इस पूरे विवाद का वो पहला फैसला था जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सुनाया था और उसी के जज थे जस्टिस धर्मवीर शर्मा, जिनका अब कोरोना से देहांत हो गया है। आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमें सोशल मीडिया पर यानी इंस्टा, Twitter और Facebook पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।